नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। आपका भी ईडीडी नज़दीक आ चुका है और अभी तक आपको किसी भी प्रकार का पेन स्टार्ट नहीं हुआ है और आप चाहती हैं कि आपको आर्टिफिशियल labour pain ना दिया जाए, नेचुरल तरीके से आपको पेन स्टार्ट हो, तो उसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आज आज हम बात करने वाले हैं कि नेचुरल तरीके से आप कैसे खाने पीने की चीज़ों से या कुछ यूज़फुल टिप्स को फॉलो करने से अपने प्रसव पीड़ा को स्टार्ट कर सकते हैं और normal delivery का जो रेशो है यानी कि रेट है वो बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानते हैं कि पेन्स आने का सबसे सही समय कब होता है। सैंतीसवें सप्ताह के बाद आपको पेन स्टार्ट हो, आपकी डिलीवरी हो तो नॉर्मल माना जाता है। उससे पहले पेन्स अगर आपको आते हैं तो आपकी प्रीमेच्योर डिलीवरी कहलाती है। तो इसीलिए जो भी टिप्स मैं आपको बताने वाली हूँ उसे आप डिलीवरी डेट से हफ्ता से दस दिन पहले ही फॉलो करें। क्या पता है इन टिप्स को फॉलो करने के एक से दो दिन के बाद या सात से आठ दिन के बाद आपको पेन्स नेचुरल तरीके से शुरू हो जाए और आपकी normal delivery हो जाए। जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं खाने की। आपको इस दौरान जब आपकी डिलीवरी का समय नज़दीक आ जाता है, पंद्रह दिन पहले आपको जीरे वाला पानी पीना है। जी हाँ फ्रेंड्स, जीरे वाला पानी आपको कैसे पीना है, सबसे पहले आपको इस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। आपको गर्म पानी में जीरे को उबालना है, दस से पंद्रह मिनट उसे उबालें। जब वो उबल कर आधा हो जाए तो उसे आपको दिन में एक बार ज़रूर पीना है। इससे आपको यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होते हैं और आपकी normal delivery का पेन सही समय पर आपको आता है। इसे आप रोज़ाना पी सकती हैं। नंबर टू, आपको इस दौरान अपने निपल्स को स्टिमुलेट यानी कि मसाज करना है। पाँच मिनट एक निपल को, पाँच मिनट एक निपल को। इससे आपकी बॉडी में labour pain लाने वाला हार्मोन ऑक्सीटोसिन का लेवल बढ़ता है, वो रिलीज़ होता है और ऑक्सीटोसिन का सही लेवल अगर आपकी बॉडी में रहेगा तो सही समय पर और सही लेवल का नेचुरल तरीके से आपको labour pain स्टार्ट होता है। तो डॉक्टर्स तो डॉक्टर भी इस टिप को फॉलो करने के लिए कहते हैं, लेकिन ईडीडी से हफ्ता से दस दिन पहले ही आपको निपल को मसाज करना है। आप ऑयल्स के थ्रू मसाज कर सकती हैं क्योंकि इस दौरान निपल्स में काफ़ी पेन भी रहता है, तो ऑयल ज़रूर आप लें। खजूर का सेवन आपको करना है, दो या तीन खजूर आपको बिल्कुल नहीं खाने हैं। पाँच से छः खजूर आप खा सकती हैं, दूध में उबाल कर खा सकती हैं या ऐसे ही खा सकती हैं। इससे आपके सर इससे आपके सर्विक्स का मुंह यानी कि बच्चेदानी का मुंह सॉफ्ट होता है और बच्चेदानी का मुंह सॉफ्ट होने में जब खजूर आपको हेल्प करेगा तो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन आपको ईजिली यानी कि प्रसव पीड़ा आपको आसानी से आ जाती है। तो खजूर का सेवन कर सकती हैं आप। पपाया खाइए आप। पपाया आपको पका हुआ नहीं खाना है, हल्का कच्चा खाना है। इसमें पेपेन नाम इसमें पेपेन नाम का एंजाइम पाया जाता है जो आपको यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट करता है, बच्चेदानी के मुंह को सॉफ्ट करने में आपको मदद करता है। तो इसे भी आप ज़रूर खाएं, लेकिन ईडीडी से कुछ समय पहले ही आपको इसे खाना है। पाइनएप्पल भी आप खा सकती हैं, इसमें भी कुछ ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं जो बच्चेदानी के मुख को, ठीक है, पतला करते हैं और नेचुरल तरीके से labour pain लाने में SPORT करते हैं। इंडियन टॉयलेट का यूज़ करें, इससे आपका पेल्विक एरिया फैलता है, बच्चा प्रॉपर तरीके से पेल्विक एरिया में फिक्स अपना सिर करता है और बच्चेदानी का मुख खुलता है और normal delivery का पेन सही समय पर आपको आ पाता है। जब तक आपको पेन स्टार्ट नहीं होंगे आपकी normal delivery नहीं हो पाएगी। तो इन टिप्स को आप फॉलो करके अपने पेन को बढ़ा सकती हैं। आप बटरफ्लाई एक्सरसाइज कर सकती हैं, वॉकिंग कर सकती हैं, गुनगुना पानी ही इस दौरान आप पीजिए। इससे बच्चेदानी का मुंह पतला होता है। गुनगुने पानी में 10 से 15 मिनट आप बैठ सकती हैं अगर बच्चेदानी का मुख अभी तक नहीं खुला है तो। तो इस तरीके से डिलीवरी डेट से 10 से 15 दिन पहले इन टिप्स को फॉलो करने से नेचुरल तरीके से आपको पेन आता है, बच्चेदानी का मुंह पतला होता है और आपकी normal delivery हो पाती है। तो आपको कौन सी डेट दी गई है डॉक्टर की तरफ से, हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।